Hello friends, wscube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। आज C Language में हम लोग एक नए पैटर्न की तरफ मूव करेंगे। आज C Language में हम लोग जो पैटर्न बनाने वाले हैं वो कुछ इस टाइप से होगा, यानी कि मैं चाहता हूं कि एक रो है, यानी कि रो नंबर वन के अंदर मुझे फाइव टाइम्स तक स्टार को प्रिंट करना है। ये आप जो पैटर्न देख रहे हैं ये हम एक बार पहले भी एक वीडियोस में देख चुके हैं, जिसमें हमने सिंपल सा फाइव टाइम्स तक स्टार को प्रिंट किया है। लेकिन अब हमारी जो प्रॉब्लम है वो ये नहीं, हमारी प्रॉब्लम है कि ये स्टार्स जो है वो फाइव टाइम्स तक चलेंगे। तो ये पैटर्न बनाना है, मीन्स हम लोग चाहते हैं कि फाइव रोज में और हर रो के अंदर फाइव टाइम्स तक, यानी कि फाइव कॉलम्स में स्टार प्रिंट हो। तो इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें पहले इसके लॉजिक को समझना पड़ेगा, देन उसके बाद में हम लोग देखेंगे कि किस टाइप से आप इसके कोड को डेवलप करेंगे, कैसे अपना प्रोग्राम बनाएंगे। तो देखिए, इस प्रोग्राम को समझने से पहले, इसके लॉजिक को समझने से पहले हमको यहाँ पर बस इतना ध्यान रखना है कि यहाँ पर टोटल रो कितनी है। Row number one, row number two, row number three, four और फाइव, यानी कि फाइव रोज हैं इसके अंदर। और कॉलम्स कितने हैं, वन, टू, थ्री, फोर और फाइव। तो इस टाइप से मुझे समझ में आया कि यहाँ पर हम लोगों को फाइव रोज और फाइव कॉलम्स बनाने हैं। तो मैं यहाँ पर जाकर के लिखूंगा आर, एक वेरिएबल बनाऊंगा। इसी टाइप से मैं एक और वेरिएबल्स बना देता हूं जिसका नाम लिख देता हूं मैं सी। आप जानते हैं कि ये कॉलम नंबर वन है, ये कॉलम नंबर टू है, ये कॉलम नंबर थ्री है, ये कॉलम नंबर फोर है और यहाँ पर कॉलम नंबर फाइव है। इसी टाइप से मैं यहाँ पर जाऊंगा और यहाँ पर रो समझता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास ये रो नंबर वन है, रो नंबर टू है, रो नंबर थ्री है, रो नंबर फोर और रो नंबर फाइव। तो देखिए, बस मुझे यहाँ पर इस लॉजिक को समझना है कि मुझे कितनी रो चाहिए, कितने कॉलम चाहिए, रो नंबर वन में कितने कॉलम, रो नंबर टू में कितने column, row number three, row number four, row number five, यानी कि कौन सी रो में कितने कॉलम चाहिए। तो ये पैटर्न जो है वो बिल्कुल इजी है। इस पैटर्न में हम लोग समझ सकते हैं कि आपके पास टोटल जो रो है वन टू फाइव पर चल रही है, कॉलम्स जो है वो आपके पास वन टू फाइव टाइम तक चल रहा है। हम लोगों को बस यहाँ पर क्या करना है, इसका जो लॉजिक्स है इसको हम लोगों को इम्प्लीमेंट करना है। तो यहाँ पर बस ये है, रो आपकी वन से फाइव, कॉलम आपका वन से फाइव। जब आप रो नंबर वन में आएंगे तो आपको फाइव कॉलम्स प्रिंट करने हैं, उसके बाद आपको न्यू लाइन की तरफ मूव करना है। इसी तरीके से जब आप रो नंबर टू में आएंगे फिर से आपको ये फाइव जो कॉलम्स हैं ये आपको प्रिंट करने हैं, अगेन आप न्यू रो में आ जाएंगे। इस टाइप से आपके पास जो है ये पैटर्न बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको यहाँ समझ में आया होगा कि हम लोग यहाँ पर जो हैंडल कर रहे हैं वो दो अलग अलग लूप को कर रहे हैं। एक जो लूप है आपके पास वो रो को हैंडल कर रहा है और दूसरा जो लूप है वो आपके कॉलम को हैंडल कर रहा है। तो देखिए, इस लॉजिक को अब हम लोग इम्प्लीमेंट कर रहे हैं C Language को यूज करते हुए। तो मैं यहाँ पर जाकर के सबसे पहले तो हेडर फाइल को इंक्लूड करता हूँ।
Include stdio.h, ये मेरी एक हेडर फाइल है जिसके थ्रू मैं printf के, scanf के इन फंक्शंस को यूज ले सकता हूँ। इसके बाद में मैं यहाँ पर यानी कि हेडर फाइल को इंक्लूड करने के बाद में अपना मेन फंक्शन चलाऊंगा, क्योंकि मेरा मेन फंक्शन ऑपरेटिंग सिस्टम को कुछ रिटर्न नहीं करेगा, इसलिए मैं उसको क्या लिख रहा हूँ, वॉइड। ठीक है, तो वॉइड मेन जब लिख रहा हूँ, इसके अंदर आ जाने के बाद में मैं क्या लिख दूंगा, अपनी कुछ वेरिएबल्स बनाऊंगा, जैसे कि दो वेरिएबल्स की मुझे नीड है, एक जो रो को हैंडल करेगा, एक जो कॉलम को हैंडल करेगा। तो जो रो है आपके पास में उसका नाम मैंने आर रखा है और जो कॉलम है उसका नाम मैंने सी रखा है। तो मैं यहाँ पर सिंपल सा काम करता हूँ, मुझे क्या करना है, रो शुरू कहाँ से करनी है ये बताना है। तो रो मुझे वन से शुरू करनी है। लूप आप जानते हैं, मैं यहाँ पर एक लूप शुरू कर रहा हूँ, वाइल लूप। तो वाइल के अंदर जाकर के मुझे इतना सा लिखना है कि आर कहाँ तक चलेगा, वन से शुरू हो रहा है, फाइव टाइम्स तक चलना है। तो मैं लिख दूंगा r is less than और इक्वल्स टू फाइव। इस तरीके से आपने ये पैटर्न बनाया है। इसके अंदर बस मुझे आर को क्योंकि इंक्रीज करना पड़ेगा, अभी वन है, फिर टू होगा, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, सिक्स होगा। सिक्स होते ही आप क्या करेंगे, लूप से बाहर आ जाएंगे, मीन्स लूप आपका टर्मिनेट हो जाएगा। तो ये जो लूप है, इस लूप के अंदर जब आप आएंगे, मीन्स जब आप रो नंबर वन में आएंगे, तो आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर कॉलम्स प्रिंट करने हैं फाइव टाइम्स तक। इसलिए इस लूप के अंदर आते ही आपको क्या करना है, सी को सेट करना है वन, यानी कि कॉलम जो है आपका वन से शुरू करना है मुझे, और फिर मुझे इसके अंदर लूप चलाना है। मीन्स मैं लिखूंगा वाइल, वाइल सी की वैल्यू कहाँ तक चलनी है, while c is less than और इक्वल्स टू फाइव। बस आप इस लूप के अंदर जब आएंगे तो आपको एक तो सी को इंक्रीज करना होगा ताकि आपका जो लूप है अभी सी का वो वन से शुरू हुआ है, फिर टू पे, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, इस टाइप से आपका जो लूप है वो चलता जाएगा। उसके बाद मैं यहाँ इस लूप के अंदर जो स्टेटमेंट प्रिंट करने वाला हूँ उसमें कुछ नहीं करना है मुझे, मैं जाकर के सिंपल सा एक स्टार लिख दूंगा। तो आप देखेंगे यहाँ पर कि ये जो स्टार है वो फाइव टाइम्स तक आएगा जब रो नंबर वन होगी। इसी टाइप से जब मैं इस लूप से बाहर निकलूंगा तो मुझे इस लूप से बाहर आने के बाद में यहाँ पर न्यू लाइन चाहिए, तो मैं क्या लिख दूंगा, प्रिंट एफ स्लैश एन, ताकि मैं न्यू लाइन यहाँ पर यूज कर पाऊंगा। उसके बाद में जैसे आपका रो चेंज होगा, रो नंबर अभी वन है, देन आप रो नंबर टू पे आएंगे, तो टू के अंदर जब आप आएंगे तो वापस से आपके पास ये वाला जो लूप है वो फाइव टाइम्स तक स्टार को प्रिंट करेगा। अगेन आपकी रो चेंज हो जाएगी तो आप न्यू लाइन पे आएंगे, फिर आपके पास जब आप वापस इस लूप में आएंगे, यानी कि जब कंडीशन ट्रू है तो आप अंदर आए, तो अंदर आकर के आपने देखा फाइव टाइम्स तक ये फिर प्रिंट हो गया। अगेन आप गए, कंडीशन ट्रू अंदर आए, सी इक्वल्स टू वापस वन से शुरू करेगा, फाइव टाइम्स तक स्टार प्रिंट करेगा, और इस तरीके से ये जो पैटर्न है आपका वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। तो देखिए हमारा प्रोग्राम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, बस मुझे अपनी फाइल को सेव करना है और सेव करने के बाद इस फाइल को मैं एग्जीक्यूट करूंगा। तो मैं इस फाइल को पहले सेव कर लेता हूं। इसका जो भी आप नाम रखना चाहें तो मैं इसका जो नाम है वो रख देता हूं P T thirteen dot C, इस तरीके से। तो मैंने एक पैटर्न बनाया है जिसका नाम रखा है पैटर्न थर्टीन। इस टाइप से मैंने P T thirteen dot C file बनाई है। अब मैं यहाँ पर इस फाइल को रन करने वाला हूँ, एग्जीक्यूट करने वाला हूँ। तो रन करने के लिए मेरे पास जो शॉर्टकट की है वो है एफ इलेवन।
आप देखेंगे कि वैसा ही आउटपुट मुझे मिला है जैसा कि मैं पहले चाहता था। तो इसमें हमने क्या किया, रो नंबर वन आई, इस रो नंबर वन के अंदर फाइव टाइम्स तक मैंने अपने स्टार को प्रिंट किया है। तो इसलिए रो नंबर वन में आते ही मैंने एक और लूप चलाया है जो फाइव टाइम्स तक चला है। अगेन जैसे ही आप यहाँ से बाहर निकले, आप देख आपने देखा होगा यहाँ पर आप न्यू लाइन पे आ गए। न्यू लाइन पे फिर से आप उसको फाइव, यानी कि जब आपकी रो नंबर टू हुई तो अगेन आपने जो है फाइव टाइम्स तक यहाँ पर स्टार को प्रिंट किया है। इस टाइप से आपका ये पैटर्न बनता हो गया। तो आज हम लोगों ने एक आ, एक नया पैटर्न देखा है। इस पैटर्न को हमने जाना है, समझा है, डेवलप किया है। आई थिंक आपको ये पैटर्न समझ में आया होगा। इसी तरीके से हम लोग कुछ और नए नए पैटर्न्स को देखने वाले हैं आगे के वीडियोस में। तब तक के लिए हमसे बने रहिए। धन्यवाद।